Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगी कि दूध में moti malai kaise पड़ती है, साथ में मोटी जो मलाई पड़ती है इसको स्टोर कैसे करना है और malai se ghee बिना मेहनत के कैसे निकालना है, साथ में घी के बाद जो खुरचन बचती है उसका दोबारा घी कैसे निकालें, इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में है। अगर आपको भ्रमित होना है तो आप किसी और की वीडियो देख सकते हैं, वरना इस वीडियो पर बने रहें, पूरा एंड तक देखना और बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। और कोई क्वेश्चन रह जाए तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, क्योंकि वीडियो में मैं सारे ही डिटेल में नहीं बता पाती, बहुत छोटे-छोटे सीन लेने पड़ते हैं मुझे। तो यहाँ मैंने लिया है दो लीटर दूध, जिसको मैं छान कर कर रही हूँ। आप छान कर ही दूध को उबालें हमेशा, क्योंकि देखिए दूध में कितनी गंदगी आती है। ये डेयरी वाला दूध है और हाई फ्लेम पे ही हम इसको उबालेंगे। तो मैंने दो लीटर दूध में डाला है ढाई सौ ग्राम पानी। मैं वैसे हमेशा ऐसे ही डालती हूँ, आप चाहें तो थोड़ा कम डाल सकते हैं, लेकिन डालें ज़रूर। हाई फ्लेम पे इसे उबाल आने देना है और उबाल आएगा तभी हम इसको चलाएंगे। तो देखिए उबाल आने लगा है। हम क्या करेंगे, इसको चला लेंगे। चलाने से क्या होगा, जो इसका दूध का कण कण होगा वो अच्छे से पक जाएगा और दूध ख़राब नहीं होगा, क्योंकि गर्मियाँ होती हैं, दूध थोड़ा जल्दी ख़राब होता है, इसलिए अच्छे से आप चला लें इस तरीके से। और थोड़ा सा ऐसे ओसे लगाते हैं ना, इस तरीके से आप चमचे से कीजिए, इससे झाग बहुत अच्छे निकल कर आएंगे और मलाई भी बहुत ज़्यादा मोटी जमेगी इससे। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ झाग कितने बने हैं। हाँ, बस आपको क्या करना है, गैस को सिम कर देना है ताकि दूध उफन कर बाहर ना निकले। बस खड़े खड़े ही इसको उबालना होता है। ये देखिए बिल्कुल क्रीम जैसा टेक्सचर आ रहा है ना, क्योंकि जितने झाग ये अच्छे आएंगे उतनी ही moti malai आपकी पड़ेगी। तो इस तरीके से हमने अच्छे से दूध को चला लिया और चलाने के बाद आपको एक उबाल लेके गैस को ऑफ करना है और फिर इसको ना नॉर्मल टेम्परेचर पर ही ठंडा होने देना है। ये नहीं कि आप इसे पंखे में रख दीजिए, ऐसे नहीं करना। आपको नॉर्मल टेम्परेचर यानी कि तीन चार घंटे लग जाते हैं इसको अच्छे से ठंडा होने में, क्योंकि इस समय गर्मियां हैं। गर्मियों के सीज़न में moti malai बहुत ईजीली जम जाती है। और फिर ठंडा होने के बाद नॉर्मल टेम्परेचर पर आपको रखना है फ्रिज में इसे। तो देखिए मैंने कम से कम चार घंटे इसको फ्रिज में रखा है और इसके बाद देखिए मलाई का टेक्सचर, हाथ भी लगा रहे हैं ना तो मलाई हिल भी नहीं रही, इतनी मोटी बड़ी है। इस तरीके से हम इसके किनारे थोड़े छुटा लेंगे ताकि ये मलाई निकालने में टूटे नहीं। अगर हम चाकू से ऐसे नहीं करेंगे तो मलाई टूट जाएगी। तो आपको कम से कम दो लीटर दूध रिजर्व में रखना है, ऐसे नहीं कि आप इसे उबालो इसमें से यूज़ करते रहें। इसको बस हिलाना नहीं है। जब आप इसे फ्रिज में रखें ना तो आप इसको हिलाना नहीं, दूध को रखते समय बहुत सावधानी से रख लीजिए। और फिर देखिए मलाई कितनी मोटी जमती है, लग रही है ना बिल्कुल आलू का पराठा। पास से देखिए, अब मैं आपको फोल्ड करके दिखाती हूँ, लग रही है ना। देखिए दो लीटर दूध की ही मलाई है ये और इतनी सारी निकली है।
तो बस मैं इसे इस तरीके से फोल्ड करके और इस बर्तन में मैं सेव करके रखती हूँ, मैं आपको दिखा देती हूँ। और मैंने ये जो मलाई है मैं सात दिन या आठ दिन, ज़्यादा की ज़्यादा से ज़्यादा आठ दिन की ही सेव करती हूँ। इससे क्या होता है, मलाई में बदबू नहीं आती है। देखिए मलाई मैंने निकाली लेकिन हाथ मेरे गंदे भी नहीं हुए ज़्यादा। तो ये देखिए मैंने ये सात दिन की पूरी मलाई इकट्ठी कर ली है। मैं ऐसे ही करती हूँ, दो बर्तन मैंने बना लिए हैं दूध उबालने के, कभी इस बर्तन में उबालती हूँ तो कभी वो स्टील वाले में। तो इसी तरीके से मैं आठ दिन की मलाई ही इकट्ठी करती हूँ। अगर आप ज़्यादा दिन की मलाई इकट्ठी करेंगे तो क्या होगा, बदबू आ जाएगी। जब आप घी निकालेंगे उसमें से तो बदबू आती है। और हाँ, इस मलाई को आप हमेशा फ्रिज में ही रखें। जब भी आपको मलाई यूज़ करनी है आप इसे तुरंत यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी फ्रेश रहती है। तो फ्रिज में ही मैंने स्टोर करके रखती हूँ। और मैंने ये बाहर निकाल ली है, लगभग तीन चार घंटे के लिए नॉर्मल कर लिया है इसको, नॉर्मल टेम्परेचर पर, क्योंकि अब हमें इसका घी निकालना है। ये देखिए बर्तन पूरा भरा हुआ है ना। अच्छा, ये मैंने तीन चार घंटे पहले निकाल लिया था और गर्मी है इस वजह से ये थोड़ी सॉफ्ट हो गई है। तो चलिए केक काट लेते हैं, किसका बर्थडे है, मलाई केक काटते हैं। तो मैंने गैस को ऑन कर लिया है और हाई फ्लेम पे हम इसको अच्छे से मेल्ट करेंगे। अगर आप फ्रिज से तीन चार घंटे पहले निकाल लेते हैं और मलाई का जो टेम्परेचर है बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है ना, तो इससे क्या होता है, ये कढ़ाई में ज़्यादा चिपकती भी नहीं है और मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। आपको कुछ भी नहीं डालना कि बहुत से लोग बताते हैं कि आटा डाल दीजिए, घी ज़्यादा निकलेगा, ये डाल दीजिए, कुछ नहीं डालना। बस आपको लगातार ही इसको चलाना है हाई फ्लेम पर, ताकि ये थोड़ी बहुत भी नीचे ना लगे। अगर आप छोड़ देंगे तो ये डेफिनेटली कढ़ाई के तले पर चिपक जाएगी और जलने लगेगी। तो इसी तरीके से हमें चला चला कर इसको गरम करना है। अगर आप इस तरीके से मलाई निकालेंगे ना, मलाई का घी निकालेंगे तो बिल्कुल बदबू नहीं आएगी और जो इसकी खुरचन होगी वो उसे भी आप काम में ले सकते हैं। ये देखिए हल्का हल्का घी ऊपर आने लग गया, लेकिन अभी पूरी तरीके से जब आएगा तब आप देखना कि घी भी बहुत ज़्यादा निकलेगा और बहुत अच्छे से निकलेगा। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि ये मलाई को चार पाँच घंटे पहले ही फ्रिज से बाहर निकाल के रख लीजिए, जिससे नॉर्मल टेम्परेचर हो जाता है। उससे एक काम और होता है, उससे क्या होता है, ये मलाई फट भी जाती है। गर्मियाँ हैं ना, तो गर्मियों में ये फट जाती है। मैं आपको टेक्सचर दिखाती हूँ मलाई का क्या आ रहा है। ये देखिए हल्की सी जो इसका खुरचन निकलेगी ना, वो थोड़ी फटी फटी सी होगी, जैसे पनीर के पीसेस होते हैं छोटे छोटे, उस तरीके से हो जाएगी। तो अभी देखिए मैं हाई फ्लेम पे इसे पका ही रही हूँ, लेकिन घी तो निकल आया है, लेकिन अभी ये कच्चा है। जब तक बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए ना इसमें, ये जो खुरचन है, तब तक आप गैस पर ही रखे रहने दें कढ़ाई और घी को चलाते रहें। इससे क्या होगा, आप घी को लॉन्ग लास्टिंग तक सेव करके रख सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं, घी बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो थोड़ा सा हम चला लेते हैं, फिर इसका हम हम छलनी से छान कर घी निकालते हैं। तो देखिए मैंने इसी बर्तन में मलाई दिखाई थी ना, अब आप इसी बर्तन में देखना कि कितना घी निकला है।
अच्छे से छान लेंगे सावधानी से, क्योंकि घी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है इस समय। बिल्कुल बस गैस को ऑफ ही किया और तुरंत आपको छानने लग जाना है। ये नहीं कि आप इसे ऐसे ही रखने दें, फिर वरना घी ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा कम निकलेगा। इस तरीके से इसको दबा लें जितनी अच्छे से आप दबा सकते हैं, और खुरचन को एक साइड में रखते जाएंगे। वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, और कोई भी आपको ये सवाल हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, क्योंकि छोटी सी वीडियो होती है, सारी जो है बातें मैं एक ही वीडियो में नहीं बता पाती, तो हो सकता है कोई बात रह जाए, मिस हो जाए, या आपके मन में कोई नया सवाल आए इससे जुड़ा हुआ, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ये देखिए घी, आप पहले घी देख लीजिए कितना सारा निकला है, और ये खुरचन भी मैं आपको दोनों ही चीज़ दिखा देती हूँ। इसी बर्तन में लिया था ना मलाई हमने, घी देखिए, और ये निकली है खुरचन। अगर आप इसे इसमें ही डालेंगे तो ये बर्तन भर जाएगा, मतलब हम एक्स्ट्रा कुछ नहीं, कितना सारा घी निकला है। तो बस अब मैं बताती हूँ दोबारा खुरचन से घी कैसे निकले। तो खुरचन को दोबारा इस कढ़ाई में डालना है और इसके बाद हम डालेंगे इसमें पानी। वैसे पानी आप कितना भी डाल लें, लेकिन इस पानी को भी यूज़ कर लेंगे, इसीलिए हम ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। बस ये भीग जाए अच्छे से खुरचन, और गैस को ऑन कर देंगे। थोड़ी देर चलाएंगे इसको, बस एक उबाल आने तक ही इसको चलाना है, ज़्यादा देर नहीं पकाना है कि लगातार आप चलाती रहें, इसको उबालते रहें पानी ख़त्म होने तक, ऐसा नहीं करना है। बस एक उबाल आ गया और उसके बाद हम इस पानी को छान लेंगे और फिर इस खुरचन को एक साइड में रखते जाएंगे। तो ये देखिए इतना सारा पानी निकला है, लेकिन ये घी नहीं है, आप इसे घी समझ लें। मैं इसे रख दूंगी दो घंटे के लिए फ्रिज में। फ्रीज़र में नहीं रखना, फ्रिज में रखना है, इस बात का ध्यान रखें। तो देखिए फ्रिज में रखने के बाद घी जो है ऊपर जम जाएगा। फिर हम इसे निकाल लेंगे, चम्मच की सहायता से थोड़ा निकालेंगे। पहले हम किनारे छुटा लेते हैं क्योंकि ऊपर से ये जम गया है। फ्रीज़र में ना रखें, वरना जो इसके नीचे पानी है ना वो भी जम जाएगा और फिर मलाई से इससे घी आप नहीं निकाल पाएंगे। तो देखिए ऊपर ऊपर जो है घी जम जाता है, लेकिन इसमें भी थोड़ा पानी है अभी। मैं ये नहीं कह रही कि ये सारा घी है, अभी आप पूरा देखिए वीडियो को। इस तरीके से हम निकाल लेंगे सारा मक्खन, सारा हाथ से भी कर सकते हैं। इस तरीके से ऊपर ऊपर मक्खन आ जाता है। ये ठंडा है पानी इस समय, तो ये देखिए मक्खन अच्छे से आ रहा है, दिख रहा होगा ना। चलिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। इस तरीके से आपको निकालना है, उंगलियों को ऐसे डाल के, इस तरीके से ये जो ये जो आ रहा है ना वाइट वाइट, ये अच्छा सा मक्खन है, इससे भी घी निकल आएगा। जितना हो सके आप निकाल लीजिए और इस पानी को भी नहीं फेंकना आपको। आप क्या करना, इसको भी आप गूंद लेना, मतलब आटा गूंद लेना इससे। जब रोटियां बनाओ ना और इससे आटा गूंदेंगे इस वाले पानी से, रोटियां बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगी, बहुत अच्छी बनेंगी आपकी रोटियां। तो बस अब क्या करना है, ये जो पानी वाला घी निकला है ना, अब आप इसे डायरेक्ट गैस पे रख देंगे और लगातार गैस को चला रहने देंगे। तो क्या होगा, ये चटर पटर भी करेगा और साथ में छींटें आएंगी और साथ में जो इसका पानी होगा ना, थोड़ी बहुत मलाई होगी, वो जल जाएगी, जो टेस्ट ख़राब कर देगी घी का। अब हमें प्योर घी निकालना ना इससे, तो बस हम इसे केवल गर्म करेंगे। आपको बिल्कुल लो फ्लेम पे रख के इसको हल्का सा गुनगुना करना है। उससे ये जितना भी घी है ना वो सारा ऊपर आएगा और जो पानी होगा वो नीचे बैठ जाएगा। तो बस इसको मेल्ट कर लेंगे हल्का सा चलाकर। ये जो पीस दिख रहा है इसको और मेल्ट करना है, इस तरीके से बिल्कुल पतला कर लेंगे। फिर इसे उठाकर हम रख देंगे फ्रिज में। फिर एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। ध्यान रखना फ्रीज़र में नहीं रखना है। तो मैंने देखिए एक घंटे के लिए फ्रिज में रखा और प्योर देसी घी निकला है। अब कितना निकला है ये आप देखिए। इस तरीके से हम हल्का हल्का अंगूठे से प्रेस करेंगे, हल्के हल्के हाथ से, मतलब इसको हमें छुटाना है बहुत सावधानी से। ये देखिए बाकी का बचा हुआ पानी भी नीचे आ गया और साथ में थोड़ी सी इसमें निकलती है ये क्रीम। इसको इस तरीके से हम चम्मच से खुरच लेंगे। इससे क्या होगा, ये चटर-पटर भी नहीं करेगा घी और बहुत अच्छे से प्योर घी निकला है। इसे थोड़ा सा पोंछ लेंगे और इतना घी और निकल आया खुरचन से। अब आप देख सकते हैं कि एक बार का पूरा खाने का इंतज़ाम हो जाएगा। अगर आप देसी घी के पराठे खाते हैं ना तो बिल्कुल अच्छे से आपके बन जाएंगे। तो बस वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, सारी बातें मैंने बताई या नहीं बताई। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।